दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक नए मन्त में आज है 2 अगस्त 2021 एक नए दिन के करेंट अफेर्स की सुरुवात करेंगे चले सुरुवात करते हैं किन दो देशों की नो सेनाओं के बीच एक military exercise हुए है जिसका नाम है कोरपैट इंपोर्टेंट है और इसका अभ्याज हुए है यह आईजित हुआ है तो यह आईजित हुआ है भारत और इंडोनेशिय के साथ दिकरें अभी एक संयूक्त जो military exercise है यहाँ पर संयूक्त सेन अभ्याज हो है वो यहाँ पर हुआ है जिसका नाम है कोरपैट ठीक है कोर्पेट यानि की इंडिया, इंडोनेश्या, कोर्डिनेशन, पैट्रोल, जो पैट्रोलिंग करने के लिए जो कोर्डिनेशन बिठाई जाती है उसके लिए यहाँ पर भारत और इंडोनेश्या ने साथ मिलकर इसको यहाँ पर किया है यह इसका 36 वा संस्क्रण यहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है आईजित निस्तन कौन सा है हिंद महासागर आप लोगों को देखने को मिलता है भारत और इंडोनेशा के बीच कोरपैट का 36 वा संस्क्रण 30 और 31 जुलाई यहां पर 2021 को महासागर यानि कि इंडियन ओशन के अंदर यहां पर आयजित किया गया है तो यह भी एक important question यहां पर बन जाएगा भारते नो सेना जहाज सर्यू और एक सोदेशी निर्मित अपत जो यहां पर अब तर्टिय जो है यहां पर अब तर्टिय गस्ति पोत और इंडोनेशिय नो सेना जहाज जिसका नाम है के आर आई बंग टोमो यह युद्ध यहां पर अभ्यास है वह यहां पर करने वाले हैं इस अभ्यास का उदेश है वानिज्य सीपिंग अंतराश्टे व्यापार और वेद समूंदरी जो यहाँ पर गतिविदियों के संचालन के लिए यहाँ पर किया गया है यह हिंद माहसागर में इसका एजन किया गया है अगला क्यूशन है महारास्ट भूशन पुरुसकार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है इसका जो सही अंसर होगा यह होगा ए आशा भूशले के दवारा तो आशा भूशले को यहाँ पर भारत की सरकार ने उन्हें 2000 में दादा साहे फाल के पुरुसकार 2008 में पदम भूशन यहाँ पर जो सम्मान है आपर उससे भी यहाँ पर सम्मानित किया गया है संयुत राष्ट महासबा यानि की UNGA United Nations Journal Assembly इसके 46 सतर के जो अध्यक्सता है वो किसने की है तो यहाँ पर करेक्ट होगा अब्दुल्ला शाहिद के दौरा ओप्शन नमबर C आपका करेक्ट है चेतरवे जो सतर है मालदीव के विदेश मंत्री है अब्दुल्ला शाहिद इनके यहाँ पर इनके दौरा इसके जो अध्यक्सता है वो की गई है पहली बार होगा जब मालदीव राष्ट महासबा है इसके अध्यक्स के पदपर यहाँ पर आसीन होंगे गाइस अगर आपको यह वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर जरू कीजेगा United Nations जिसके स्थापना 24 October 1945 में हो थी इसका मुख्याले है New York में और इसकी जो कंट्री है यहाँ पर जो सदिशे मेंबर है वो है 193 और अध्यक्स हैं यहाँ पर anti-new Guterres ठीक है अगला कुशन है भारत बिलबुक्तान परणाली इसकी नई मुख्ये जो यहाँ पर C हो है वो कोन है यहाँ पर तो यह बनी है नुपूर चत्तुरवेदी ऑप्शन नमर C करेक्ट है यहाँ पर अगला देखें यहाँ पर Transgender के लिए आरक्षन प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कोन सा बन गया है राइट एंसर है D करनाटक तो Transgender जो है इनके लिए यहाँ पर पहला राज्य बन गया है करनाटक जिसने यहाँ पर आरक्षन दिया है यहाँ ठीक है करनाटक सिविल सिवा यानि की जो सामाने भरती है नियम 1977 में संसोधन के बाद एक यहाँ पर जो अधिस पूचना है इससे पहले ही जारी की जा चुकी है इसमें सभी सामाने और साथ ही तीसरे लिंग के लिए आरक्षित शेनियों के एक परतिसत की जो आरक्षक है वो के जो गवर्नर है वो है यहाँ पर थावर्चंद गहरोड ठीक है भारत की स्पेस एजन्सी इस रो इसका मुख्यल है यहाँ पर बेंगलूरू करनाटक में है और इसका मुख्यल नियादी सो है अभय सिरीनवास ओक का है इंपोर्टेंट क्यूशन यहाँ पर बन जाएगा अगला विष्व रेंजर दिवर यानि की यहाँ पर वर्ल्ड रेंजर्स डे यह 2021 यह कम मनाया गया यह हर साल 31 जुलाई को यहाँ पर मनाया जाता है इंपोर्टेंट क्यूशन यहाँ पर बन जाएगा वर्रिवन देखोव विष्व रेंजर दिवर्ड जो है ना जो दुआरा किये गई जो कारिय हैं जो यहां पर जो श्रम है इन को मनानी के लिए, असका जश्न मनानी के लिएएं पर किया जाता है विश्व, रेंजर डिवस, इसके महतो पूर्ण का समर्थन करने का जो अपसर है, वो पृष्ण करता है भारत का GI tag प्राप्त ये GI है ठीक है CI नहीं है ये GI tag है फाजिला आम बाहरीन निर्यात किया गया है इस आम का संबंद किस राज्य से है ये है B पश्यम मंगाल से GI tag सबसे पहले 2004 में दिया गया था ठीक है और ये दिया गया था दार्जिलिंग टी को तो दार्जिलिंग टी आप सभी जानते हैं आपर ये है वेस्ट बंगोल को ठीक है तो 2004 में सबसे पहला GI tag यहाँ पर दिया गया था और पश्यमी आम जो यहाँ पर पश्यमंगाल इसका यहाँ पर जो मालदार जिलिक का यहाँ पर यह आम है और इसको GI tag यहाँ पर दिया गया है अगला देखें यहाँ पर किस भारतिये ने budget airline जिसका नाम है आखशा आकाश आकाशा यहाँ यहाँ पर इसको लुँज करने के लिए यहाँ पर गोशना के गई है यह की गई है राकेश जुन जुन वाला ठीक है तो यहाँ पर किस भारतिये बजट ने यहाँ पर जो एरलाइन है यहाँ पर जिसका नाम है आकाशा एरलाइन इसको यहाँ पर लोंज करने की कोशना राकेश जुन जुन वाला ने की है अरपती निवेशक हैं राकेश जुन-जुन वाला इन्होंने बजट एरलाइन जो है यहाँ पर जिसका नाम है आकाश्या एरलाइन इसके एक साल के अंत तक या अगले साल में सुरू होने का यहाँ पर जो परिचालन सुरू किया जा सकता है इसका राके जुन जुन वाले की योजना अगले चार साल में 70 एरक्राफ्ट के साथ 3.5 करोड जो डोलर है यहाँ पर उसके निवेस की एक नई विमानन जो कमपनी है वो सुरू करने की घोशना की है किस कमपनी ने CBSC बोर्ड के साथ मिलकर AI for all जो है यहाँ पर यहाँ पर पहल सुरू की है तो यह Intel के साथ C आपका करेक्ट है आपर चिप बनाने वाले कमपनी है Intel इसके लिए AI for all यहाँ पर पहल का जो यहाँ पर सुरूत है वो यहाँ पर केंद्री है माध्य में सिक्षा बोड यानि की CBSC के साथ हाथ मिला है इन्होंने AI यानि की Artificial Intelligence ठीक है तो यहाँ पर यह important है किस राज्य की सरकार ने Tokyo Olympics 2020 में रजत पतक विजेता मेरा बाई चानू को ASP यानि की Assistant Superintendent of Police न्यूक्त किया है यह था आज का आपका वीडियो चली आप यह बताए कि मनुपूर के बारे में आप कितनी चीज़े आप जानते हैं तो कमेंट सेक्षिन में उसके बारे में रिप्लाई कीजिए और अगर आपको यह वीडियो चल लगते तो प्लीज वीडियो को 500 लाइकर जो टार्गेट हम